हलो फ्रेंड्स वल्कम टू आल आज मैं आपके लिए वीडियो निक्या रहा हो देखे तीन ऐसे स्टॉक की बात करेंगे जो की छोटे निवेशक इसमें बहुत ज्यादा इंवेस्टेड है अगर छोटे निवेशकों की बात की जाए रिटेल निवेशक जो की दो लाक से कम का अमाउंट लगाते हैं तो बहुत ज्यादा मात्रा में यहाँ पर मैं कहूंगा छोटे निवेशकों को नहीं आप पैसा लगा रहा है खूब पैसा बात करते हैं कि क्या स्थिकी अभी बनी हुए इन स्टॉक में और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूगर आपने अब बड़ा बैंक मैं तहूंगा इसको सरकारी बैंकों में जब बात आती है SBI पंजाब नेस्नल बैंक बड़े-बड़े बैंक में से एक है तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस बैंक की हालत बहुत ही खराब हुए नीरभ मोदी जी ने आपको पता ही है कितने हजार करो बहुत सारे बैंक मर्ज हो रहे हैं और पी एनवी में आ रहे हैं अभी का शेर देखे 30 से 32 रुपे के आसपास इसका शेर है अगर आप देखोगे तो देखे 30 32 रुपे का शेर है 87 77 के पी रेशो पर ट्रेड कर रहा है कंपनी देखे बैंक का अगर मैं भुक वैल्यू देख यहाँ पर अगर मैं रिटेल निवेशकों की बात करूं तो 10 लाख रिटेल निवेशक आपको यकीन नहीं होगा 10 लाख रिटेल निवेशकों ने पैसा लगाया हुए पी इन बी में ज़रा देखे पिछले कुछ टपने नंबर को देखते हैं कि यह बढ़े हैं या कम हुए पुराने नंबर को देखोगे तो यह धीरे-धीरे करके जैसे शेयर का प्राइस नीचे गिरते गया यहाँ पे रिटेल निवेशों को कि शंक्या धीरे-धीरे बढ़ती भी गई है अभी पिछले कुछ टाइम में थोड़ा कम जरूर हुई है सेप्टेमबर 2019 के बाद यहाँ शेयर्स निकले हैं जो है लोगों ने शेयर्स बेचे हैं ऐसा लग रहा है लेकिन वापसी अगर आप देखोगे तो फिर खरीदारी भी जून में अगर देखू मैं जून का डेटा तो ऑल्मोस्ट फिफ्टी वन करोड शेयर्स जो है पी एन बी के रिटेल निवेशों को के पास है फिफ्टी वन करोड शेयर्स मार्च में कितने थे यह यह आप देख सकते हो लेकिन धीरे धीरे करके देखे रिटेल निवेशों अपने आप में दस लाग रिटेल निवेशों कहां पर इन्वेस्टेड है अब मैं आपको नंबर्स दिखाऊंगा म्यूचल फंड वा उसका प्राइस कम होता होगा तो रिटेल निवेशक उसमें खरीदारी करने लग जाते हैं तो कि वह उन को पता है शेस्ता ही हिए और आपको पता है मारकिट में खरीडिकशक यह कि्यों गिर रहा है मैं इसमें क्यों खरीदारी करूंब जो जो point of view होता है रिटेल निवेशक का वो थोड़ा सा different होता हूँ के था सस्ती में मिल रहा है खरीद लो दूगना हो जाएगा तीन गुना हो जाएगा लेकिन इस चकर में वो एक चीज भूल जाता है जो होता है risk इस से related कि हाँ अगर यही पैसा जो मैं लगा रहा हूँ वो माल बेज देते हैं आप यहां पर देखनीचे किस तरीके से सेप्टमबर 2008 के बाद लगातार बिक्वाली की गई अब मात्र दो पृतिसत की holding PNB में रह गई है mutual fund वालों की इसी तरीके से foreign investors की बात करते हैं portfolio investor की बात कर सकते हैं आप देखिए यहां पे कभी 12% की holding हुआ करत हैं फिर आगे बाकी दो stocks को देखेंगे PNB के stock को technically जड़ा देखिया किस तरीकी से हालात हैं पर बने हुए बहुत ही बुरे हालात हैं धीरे-धीरे करके यहां पर उमीद कुछ positivity की लग रही थी कि यह support का काम करेगा लेकिन नहीं यह और नीचे गिरा और नीचे गिरते गि में यह 20-25-22 के आसपास आगया हां कभी भी कुछ भी हो सकता अगर सरकार की तरफ से कोई announcement आ जाएगा बट आप क्यों stock market में इस तरीकी के announcement इस तरीकी के news के ऊपर डिपेंड हो आप देखिए fundamentally strong share को देखिए अच्छे आप trending stocks को देखिए अगर आपको market में बने रहना तो इस तरीके से तो आपका पैसा ब्लॉक हो जाएगा जब तक मानो news नहीं आएगी तो फिर आपका चीज़े चलेगी नहीं कोई announcement नहीं होगी तो चीज़े आपका पैसा ब्लॉक रहेगा अगर मा क्या profit book कर पाऊगे time पे जब आपने इतनी देर तक उसमें बेज नहीं पाए तो क्या profit book कर पाऊगे उसमें आपको कि नहीं थोड़ा और बढ़ेगा यह तो इस तरीके से जो mindset है वह market में बहुत ही खतरनाक और दरावना mindset होता है और अभी यह तो monthly chart था weekly chart में में देखने की कोशिश करूँगा आप देखे कितनी बड़ी गिरावाट इसमें लगातार आई है और अक्सर अक्सर मैं आपको एक point यहां पर बताने की कोशिश करूँगा आप यह बात रखे कि किसी भी time frame में जब आपको bearish या bullish cross बनता है उसके बाद जो तेजी आती है जैसे कि यहां प देख सकते हैं कि कहां यह गया है तो इस तरीके से situation को समझना पड़ता है यह नहीं कि शेर थोड़ा सा भागा positivity आगे खरीद लो शेर को तो यह important technical analysis की चीज़ है यहां पर काफी important role play करती है तो जल्दी से join button पर click करके technical analysis आप भी सीख सकते हो वहां पर सारी बारी की आपको ब 50 रुपे का share और 22,000 करोड का market capitalization company का profit growth और बाकी detail आपको पता ही है कैसी हालात सरकारी बैंकों के चल रहे हैं लेकिन इसमें भी जो important बात है उसको देखिए और फिर समझे इसमें भी important बात जो है वो retail निवेशकों की मैं आपको दिखाना चाहूंगा रही है रिटेल निवेशक इसमें almost 10 लाग के आस पास 9,78,000 रिटेल निवेशक बैंक और बढ़ोदा में invested है आज के ये जून का data हमारे पास जो है आपको भी इतने बड़े मात्रा में और इनकी अकेली की holding 8.72% है जो कि लगातार बढ़ती जारिये देखिए 4.65 से लगातार बढ़ते बढ़ते 8.72 हो गया है मतलब पिछले दो सालों के अंदर डबल हो चुका है मानके चलिए दो सालों के अंदर डबल हो चुका है रिटेल निवेशकों की holding इसी के विपरीत अब मैं institutional holdings दिखाता हूँ आपको mutual fund वालों ने इन्होंने क्या किया के 13.90 था इन्होंने धीरे धीरे करके एक सांद नहीं थोड़ा बढ़ा है थोड़ा कम क्या और अभी इनकी holding जो है मात्र आठ से 9% के बीच रहे गई है मतलब ये माल बेच रहे हैं और खरीत कौन रहा है रिटेल निवेशक तो अकसर आपने देखा होगा foreign portfolio निवेशकों की holding भी देखे कहा से गिरी है एक time पर 15% थी 15% थी समबर 2017 और आज की date में कितनी है 4% तो अकसर मैंने ये देखा है जब share का price गरता है जब share सस्ते में मिलने लग जाता है तो होता क्या है होता क्या है कि बड़े निवेशक माल चिपकाते रहते हैं छोटे निवेशक उसको रहा है तो क्यों ये विक्वाली हो रही है तो कभी समाल को नहीं करें लेकिन यहां पर खरीदारी के होती है सस्ते के चक्र में अब देखें यहां पर मैं कहूंगा इसके पी एन बी के बाद बैंक को बड़ोदा के अगर मैं डिटेल दिखा हूं आपको जान दीजिए यह मं अंतली चार्ट में यहां पर बना था और उसके बाद जैसे जो भी रैली आई है वह बहुत ही खतरनाक रैली है इसमें लोग बड़े लोग जो है निकलते हैं माल बेजते हैं लेकिन छोटे लोग इसमें फस जाते हैं रैली इन तीनो रैली को जड़ा देखिए एक से जब भी बनता है देखिए उसके बाद जो यह जंप आते हैं वह आपको फसाने वाले देखिए यह जंप मैं आपको निकलना होता है यानि कि अभी इगर मैं यहां पे निकलने की बात करूं तो 88 का लेवल फरवरी तीस का फरवरी तीन फरवरी के आसपकर बहुत ही इंपोर यहाँ पर हो जाता अब चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देखे तीनों सरकारी बैंकों के बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूं क्योंकि तीनों में ही रिटेल निवेशकों की खूब होल्डिंग है अब पंजाब नेसल बैंक और बैंक को में तो यह एक बहुत बड़ा मैं कहूंगा पॉजिटिफ शियर में कहूंगा इसको सरकारी बैंकों में तरह देखे रिटेल निवेशकों ने यहां कितने है ट्वंटी एट लैक और आज की डेट में यह मान के चलिए कि जहां पर सबसे ज्यादा रिटेल निवेशक इंवे रिटेल निवेशक सबसे ज्यादा उन स्टॉक्स में होते हैं जो स्टॉक्स या तो डूब रहे होते हैं डूबने के कगार पे होते हैं लेकिन SBI फिर भी एक पॉजिटिव स्टॉक है उसके अलावा अगर आप येस बैंक में देखोगे तो कम से कम 20 लाख रिटेल फस्ता उसमें तो ये SBI लेकिन SBI फिर भी एक बहुत ही पॉजिटिव स्टॉक है मैं फिर से रिपीट करूँगा इनके कंपेरिजन में बाकी दो के कंपेरिजन में SBI एक पॉजिटिव स्टॉक है लेकिन अभी मार्च की गिरावट बहुत ही खतरनाक पेंफुल वाली गिर और अभी मैं कहूंगा कि अगर ये सपोर्ट टूपता है तो फिर आपको SBI में भी पेंट नजर आएगा और ये शेर भी आपको 90-100 पे क्या आसपास देखने को मिलेगा लेकिन ये एरिया उसके लिए तूटना इंपॉर्टेंट है बट अभी के टाइम पे जहां पे सारे स बहुत ही जबर्दस तेजी दिखा रहे हैं आपने देखा होगा वहाँ पे SBI क्या तेजी दिखा रहा है SBI आल्मोस्ट साड़े 300 के लेवल से गिर के 500 पर आया है 50% से ज्यादा के गिरावट लेकिन इसमें सबसे ज्यादा बड़ा पेंट क्या है इसने बेरिस क्रॉस बना कर रहा है और अब मैं छोटे टाइम फ्रिम पर आपको लेकर चलता हूं देखिए वीकली का बिरिस क्रॉस भी बना है उसके बाद कोशिश कर रहा है यहां पर ब्रेक आउट की और इसके लिए ब्रेक आउट का जो रेंज मैं से मैंने पहले भी वीडियो इसका बनाया था कि आप देखो वीकनेस जरूर मौजूद है वीकनेस बहुत ज्यादा है अगर बैंकिंग और फैनेंस के शेर में देखते हैं तो बहुत ज्यादा वीकनेस अवेलेवल है और आपको लग रहा होगा कि पिछले तीन-चार महिनों में प्राइस काफी जंप गया बट वीकनेस उन स्टॉक्स में है उसके बावजूद अगर आप इनके अलावा इंस्टीड ऑफ बैंकिंग स्टॉक्स आप देखो फार्मा स्टॉक्स आप देखो एफम सीजी स्टॉक्स आप देखो इनमें आप देखोगे तो आपको गया रहे वा यह तो मजेदा स्टॉक्स है तो उनमें जो हैं इंवेस्टर्स ने खूब पैसा लगा है पिछले क्वाटर के अंदर फिलाल वाइंड आप करता हम वीडियो को यह वीडियो तीनों स्टॉक्स के वीडियो में आपको इसलिए दिखा है क्योंकि यह रिटेल निवेश्ट को ने खूब पैसा इन में लगा जरूर रखा है लेकिन आप हालाद देख पार है कि इसमें कैसी हालाद बने हों है वाइंड आप करता हूं वीडियो को शेर कीजिए लाइक की चैनल सब्सक्राइब कर ले बाइकन को प्रस कर ले जिससे आपन नोटिफिकेशन आते लेगां थांक्यो थांक्यो फाराच वीडियो